उधारण 15 यदि बहुपद PX बराबर 2X धन 3 तथा बहुपद QX बराबर X की घाद 2 धन X रिन 2 है तब बहुपद PX गुणित बहुपद QX ग्यात किजिए बहुपद PX गुणित बहुपद QX का हमें गुणा करना है तो बहुपद PX हमारे पास है 2X धन 3 और दूसरा बहुपद QX है हमारा X की घाद 2 धन X रिन 2 इन दोनों बहुपदों का हमें गुणा करना है इसके लिए सबसे पहले पहले बहुपद का पहला पद 2X का गुणा करेंगे हम X की घाद दूसरे बहुपद से जो की दूसरा बहुपद X की घाद 2 धन X रिन 2 इसके बाद पहले बहुपद का दूसरा पद है धन 3 का गुणा पुना हम दूसरे बहुपद से करेंगे X की घाद 2 धन X रिन 2 से जब यहां हम कोस्टक को खोलेंगे तो 2X का गुणा होंगा X की घाद 2 से धन फिर 2X का गुणा होंगा धन X से तो 2X गुणित X धन 2X का गुणा होंगा रिन 2 से धन 3 का गुणा होंगा X की घाद 2 से धन 3 का गुणा होंगा X से और अंत में धन 3 का गुणा होंगा रिन 2 से बराबर दो X का गुणा X की गुणा 2 से X की गुणा 3 धन 2 X को X से गुणा करेंगे तो X की गुणा 2 धन को रिन से गुणा किये धन 2 को रिन 2 से गुणा किये तो रिन 4 X धन 3 तीन एक्स की घात दो धन तीन एक्स धन का धन तीन को गुड़ा करेंगे रिण दो से तो रिण छे प्राप्त होगा अब यहां पर हम समान घात वालों को पद को एक साथ लिखेंगे तो दो एक्स की घात तीन धन दो एक्स की घात दो धन तीन एक्स की घात दो रिण चार एक्स धन तीन एक्स रिण छे यहां पर सबसे पहले हमारे पास दो एक्स की घात तीन जो की पहला पद है जिसकी घात तीन है अब यहाँ पे दो एक्स की घाद दो धन तीन एक्स की घाद दो आपस में इसका योग होंगा तो धन कोश्टक में हम लिखेंगे दो धन तीन एक्स की घाद दो को हम कोश्टक के बाहर लिखेंगे धन कोश्टक के अंदर में हमारे पास यहां रिल चार धन तीन कोश्टक के बाहर हमारे पास एकस है रिल छे बराबर दो एकस की घात तीन धन दो धन तीन पांच एकस की घात दो धन रिल चार धन तीन बराबर रिल एक एकस रिल छे बराबर दो एकस की घात तीन धन पांच एकस की घात दो रिल एकस रिल छे ये दो बहुपद का गुणा हमें प्राप्त हुआ और ये दो बहुपदों का हमने गुणा प्राप्त किया यहां इस उधारन का हल होगा करके देखें इन बहुपदों का गुणा करके गुणनफल की घाद बताईए पहला बहुपद P X परापर X का वर्ग धन 3X धन 2 बहुपद Q X परापर X का वर्ग धन 3X धन 1 दूसरा बहुपद P V बरापर V का वर्ग रिंड 3V धन 2 बहुपद QV बराबर V धन 1 तीसरा बहुपद PX बराबर 2X का वर्ग धन 7X धन 3 बहुपद QX बराबर 5X का वर्ग रिन 3X चोथा बहुपद PY बराबर Y की घाद 3 रिन Y की घाद 2 धन Y रिन 1 बहुपद QY बराबर Y धन 1 पाँचवा बहुपद P U बराबर 3 U का वर्ग रिन 12 U धन 4 बहुपद Q U बराबर U का वर्ग रिन 2 U धन 1 हमने सीखा पहला एक विशेश प्रकार का बीजी वेंजक जिसमें अक्षर संख्या चर की घात पूर्ण संख्या हो तब बहुपद कहलाता है दूसरा बहुपद के पद धन वर्रिन चिन द्वारा निधारित होते हैं तीसरा बहुपद के गुणांक एक संख्या होती है जो अक्षर संख्या के साथ गुणा में लिखी गई होती है कभी-कभी संख्या को अक्षरों द्वारा दर्शाते हैं तब गुणांक संख्या ना होकर अक्षर होते हैं उधारण AX धन B में X का गुणांक A है चौथा, किसी बहुपद में उपस्थित सभी अक्षर संख्या का गुणांक 0 होने पर वह 0 बहुपद कहलाता है पाचवा, किसी भी संख्या को बिजी वेंजक व बहुपद कह सकते हैं तीन, पाच, छे और ऐसे बिजी वेंजक व बहुपद दोनों हैं चटवा केवल संख्या वाले बहुपद जहां बहुपद में केवल संख्या हो या अक्षर संख्या जो नितांक हो को अचर बहुपद कहते हैं साथवा किसी बहुपद में चर अक्षर संख्या की अधिक्तम घात को बहुपद की घात कहते हैं उधारण, बहुपद X की घात 5, धन 3X की घात 3, धन 2X की घात 5 है आटवा, बहुपदों को PX, QX, RX आदी से वेक्ट किया जा सकता है जिसमें कोश्टक के भीतर लिखी अक्षर संख्या बहुपद की अक्षर संख्या को दर्शाती है नववा, AX धन B, एक घात वा एक चरका बहुपद है, जहां A, B वास्त्विक नियत संख्याए हैं, जहां A बराबर शुन्य नहीं है दसवा, घात 2 के एक चरके बहुपद को वर्ग बहुपद कहते हैं ग्यारवा, जब किसी बहुपद का मान, चरके किसी मान के लिए शुन्य हो जाता है, तो चरका वह मान बहुपद का शुन्यक होता है बारवा, रैखिक बहुपद का व्यापक रूप, AX धन B, जहां A, B वास्त्विक नियत संख्याए हैं, और A बराबर शुन्य नहीं है जब के शुन्य नहीं है, चवद्वा, त्री घाद बहुपद का व्यापक रूप, AX की घाद 3, धन BX की घाद 2, धन CX धन D, जहां A, B, C, D वास्त्विक नियत संख्याए हैं, और A का मान शुन्य नहीं है